जी, आप सभी को नमस्कार। आज की जो क्लास है, जैसा कि मैंने बताया था, केपी ASTROLOGY पे है और BTR पे है। पीछे वाली जो भी क्लास हुई थी वो भी BTR पे ही थी, बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन यानी जन्म समय शुद्धिकरण पे था। तो पीछे हम लोगों ने जो डिस्कस किया था उसमें महादशा का जो स्वामी था उसके अकॉर्डिंग हमने किया था। आज जो हम BTR करेंगे, एक्चुअल में ये आप ब्रॉडर एस्पेक्ट में भी ले सकते हैं। ब्रॉडर एस्पेक्ट से कहने का मतलब, जैसे किसी का भी जन्म समय 5, 10, 15, 20 मिनट का भी यदि डिफरेंस है तो लग्न का सबलॉर्ड जो उपनक्षत्र स्वामी होता है उसी को फिक्स करना होता है। कई बार ऐसा होगा कि जब 15-20 मिनट 25 मिनट का डिफरेंस होता है तो उसमें लग्न का जो नक्षत्र स्वामी होता है ना, स्टार लॉर्ड, वो भी बदल जाता है। तो इसलिए उसको फिक्स करना पहली प्रायोरिटी होगी। जैसे जब लग्न बदल गया, सिंह लग्न और कन्या लग्न हुआ, तो उसमें लग्न को सेट करना आपकी प्रायोरिटी होगी। लग्न जब फिक्स हो जाएगा फिर उसके बाद नक्षत्र फिक्स करना होगा, उसके बाद सबलॉर्ड फिक्स करना होगा। क्योंकि प्रत्येक नक्षत्र में 9 सबलॉर्ड आते हैं, तो इसलिए 9 तो सब में मिलेंगे, तो नक्षत्र ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो यहाँ हम एक सिचुएशन लेते हैं, किसी का भी जन्म समय है 1-2 मिनट, और यदि किसी का 90s के पहले का जन्म है, 90s में भी आप समझ सकते हैं प्रिडिक्शन के अकॉर्डिंग तो 2-4-5 मिनट वेरिएशन पॉसिबल है। खासकर तब जब पहले जो हाथ वाली घड़ी होती थी जिसमें चाबी दी जाती थी, वो सिचुएशन। अभी मोबाइल है तो ये ऑटोमेटिक टाइमिंग है। ज़्यादातर केसेस में क्या होता है, लोग 5 मिनट फास्ट रखते थे, अब 5 मिनट फास्ट रखा तो उस सिचुएशन में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी हम जो टाइम डिफरेंस लेके चल रहे हैं वो 1 से 5 मिनट का ही आप लेके चलो कि इस बीच का टाइम डिफरेंस पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। तो वो चीज़ कैसे हम करेंगे, तो पिछली कक्षा में भी मैंने आपको थोड़ा सा एक हिंट दिया था, वो ये था कि जैसे यदि रूलिंग प्लेनेट के द्वारा जो हम करते हैं, यानी रूलिंग प्लेनेट यदि है, किरण जी, संदीप जी और विरजा देवी, कैमरा ऑन कर लीजिए, मैंने मैसेज में भी लिखा था, अदरवाइज रिमूव कर दूंगा मैं। तो यदि रूलिंग प्लेनेट में वो आ रहा है आपका लग्न का सबलॉर्ड, तो वो आप वहां पे फिक्स कर सकते हैं। जैसे दो सबलॉर्ड में आपको कंफ्यूजन है, केतु में या शुक्र में, ठीक है, या मान लो आपको शुक्र में और सूर्य में, तो रूलिंग प्लेनेट में जो आ गया तो आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन रूलिंग प्लेनेट में क्या होता है कि आप जिसके लिए कर रहे हैं उसको भी थोड़ा सा रिलेटेबल होना चाहिए ना, कि जो आप जैसे आपने सेट कर दिया कि लग्न का सबलॉर्ड सूर्य है या लग्न का सबलॉर्ड चंद्रमा है या लग्न का सबलॉर्ड मंगल है, तो उसकी जो क्वालिटीज हैं वो सामने वाले से मैच करे, मिले, तो वो आदमी इससे रिलेट करेगा और आपको भी एक कॉन्फिडेंस आएगा।
तो लग्न यानी फर्स्ट हाउस जो होता है वो जातक के नेचर को ज्यादा रिप्रेजेंट करता है, यानी जो जातक के हाव भाव विचार हैं, जो उसका माइंडसेट है ना, उसको ज्यादा रिफ्लेक्ट करता है। तो इसलिए पहले उसके माइंडसेट और विचार को जान लेना ज्यादा जरूरी है। तो उसी से रिलेटेड कुछ रूल्स यहाँ हम पढ़ेंगे। वीडियो वैसे कल या परसों यूट्यूब पे चला जाएगा, अदरवाइज आप लिखते रहेंगे तो लिखने पे क्या होता है कि दिमाग में जल्दी जाता है, तो इसलिए मैंने बोला कि आप नोट्स भी बना सकते हैं। ठीक, एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन बस ये है कि केपी ASTROLOGY का बेसिक प्लस एडवांस का कोर्स चालू हो रहा है 5 अक्टूबर से, और सेकंड इसका बैच चालू होगा 15 दिसंबर से। कोई भी आपके नियर एंड डियर जो होंगे यदि ज्वाइन करना चाहें तो मेरे WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको नंबर लिंक वगैरह मिल जाएगा मेरे ग्रुप का। 15 अक्टूबर से VASTU कोर्स चालू हो रहा है, तो उसके रिगार्डिंग भी कोई भी कोर्स VASTU ASTROVASTU उसके रिगार्डिंग आप चाहें तो कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए चालू करते हैं। सबसे पहले किसी की कुंडली हो, इवन आप स्वयं पे भी देख सकते हैं, क्योंकि आप अपने आप को सबसे ज्यादा जानते हैं, तो इसलिए आपका अपने को जज करना ज्यादा आसान होगा। यदि लग्न का सबलॉर्ड सूर्य है, कुंडली आप खोलेंगे किसी भी सॉफ्टवेयर में तो और केपी वाले सेक्शन में जाएंगे तो आपको राशि लॉर्ड, स्टार लॉर्ड और सब लॉर्ड दिखा हुआ मिलेगा। तो फर्स्ट कस्प के सामने जो सब लॉर्ड यानी उपनक्षत्र स्वामी है, वहां पे आप जाएंगे और वहां पे आपको यदि दिखा सूर्य लिखा हुआ, तो जातक का जो नेचर है ना वो सूर्य को रिफ्लेक्ट करेगा, यानी सूर्य जैसा नेचर आपको जातक में देखने को मिलेगा। अब सूर्य का नेचर कैसा होता है, कैसे हम जज करेंगे? सूर्य को ग्रहों का राजा कहा गया है। तो आदमी की फाइनेंशियल कंडीशन कैसी भी होगी, उसका जो एटीट्यूड है, उसका जो थॉट प्रोसेस है, उसका जो माइंडसेट है, वो सूर्य को रिप्रेजेंट करेगा। वो चाहे एक रिक्शा वाला हो, एक कुली हो या एक ऑफिसर हो, यदि लग्न का सबलॉर्ड सूर्य है तो उस जातक का माइंडसेट सूर्य जैसा होगा। सूर्य क्या है? सेल्फ रेस्पेक्ट है, मान सम्मान है। आप देखोगे बहुत से ऐसे जो रिक्शा वाले होते हैं, टेम्पू वाले या सब्जी वाले, जैसे उसने जो कहा या जो उसका अपना अधिकार है, अथॉरिटी है, वो उस पर अड़ जाएगा, भले वो आपसे फाइनेंशियल कंडीशन से लेके बाकी किसी भी स्थिति में लो है, लेकिन वो सेल्फ रेस्पेक्ट उसको पसंद है तो वो उस चीज पे झुकेगा नहीं। सूर्य वाले जो सरहोश के अच्छे कॉम्बिनेशन होते हैं, अच्छे कॉम्बिनेशन मैं कहूं तो इसका मतलब ये हुआ कि ये लोग कोई भी डिसीजन जो लेते हैं ना, वो काफी सोच समझ के लेते हैं, यानी कोई भी हड़बड़ाहट नहीं होती है, एक बैलेंस्ड वे होता है।
सूर्य को आप ऐसे भी समझिए, सूर्य फायरी प्लेनेट है, लेकिन इसकी जो फायर होती है वो गर्माहट वो अच्छे के लिए होती है। जैसे जाड़े के दिन में जो हमें गर्मी की आवश्यकता होती है, उस गर्मी को सूर्य रिप्रेजेंट करता है। खाना बनाने के लिए जो आग होती है, ठीक है, चूंकि आग से ही खाना बनता है, तो वो किसको रिप्रेजेंट करेगा? वो भी सूर्य को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। भोजन के बाद जो हमें खाना खाने के बाद जो हमारे शरीर में गर्मी होती है, तो उस चीज को कौन रिप्रेजेंट करेगा? गुरु करेगा, ठीक है। 1, 5, 9 ये तीन राशियां अग्नि तत्वों की होती हैं। एक नंबर जो मेष राशि है वो मंगल का स्वामित्व है, तो मंगल उस अग्नि को बताता है जो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो, प्रॉब्लम क्रिएट करे, जैसे कहीं आग लग जाना, ठीक है, या माचिस आपने जलाया और हाथ जल गया, तो इस अग्नि को मंगल रिप्रेजेंट करेगा जिससे नुकसान पहुंचता है। जो अग्नि एक कंट्रोल वे में होती है, कंट्रोल वे से मतलब कि जिससे हमें फायदा होता है, जैसे आग पे हम खाना बनाते हैं, कोई भी इंजन मशीन चलता है ना, उसमें आग होती है, तो जो आग कंट्रोल वे में है वो सूर्य को रिप्रेजेंट करेगा। ज्यादा हो गया, कुछ बॉयलर वगैरह फट गया, ऐसी चीजें हो गई तो वो मंगल हो गया। और जो एक गर्माहट होती है, जैसे रिश्तों की गर्माहट होती है, ठीक है, साथ ही साथ जैसे हम भोजन किए और भोजन के बाद जो हमें गर्मी मिली, जो ऊर्जा मिली, तो वो उसको रिप्रेजेंट करता है गुरु। ये चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अब हम यही फर्स्ट कस्पल सबलॉर्ड जो सूर्य को देख रहे थे, फर्स्ट कस्पल सबलॉर्ड यदि सूर्य है तो जातक में सूर्य का नेचर मिलेगा। यदि फर्स्ट कस्पल सबलॉर्ड चंद्र है तो चंद्र के नेचर जो है जातक में मिलते हैं। चंद्र का नेचर क्या होता है? चंद्र इमोशन को है, भावनाओं को बताता है। जातक भावुक होता है, ठीक है, इमोशनल होता है। जातक में कॉन्फिडेंस की थोड़ी कमी होती है, यानी सूर्य की तुलना में हम देखें, मंगल की तुलना में देखें तो जातक का जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है वो कम होता है, वो लो होता है। जातक जल्दी किसी पर ट्रस्ट कर लेता है और लोग उसको विश्वास दिलाकर यूज कर लेते हैं। विश्वास दिला के उसका, जैसे बहुत से लोग आपको मिलेंगे, या हो सकता है आप में से ही किसी का ऐसा नेचर होगा कि वो जल्दी किसी पर भरोसा कर लिया और उसके बाद लोग उनको चीट कर लिया। ये नेचर चंद्र का है। अब ऐसा हो सकता है आप में किसी की कुंडली में ये नेचर आपका है, लेकिन लग्न का सबलॉर्ड आपका चंद्रमा नहीं है, तो अभी रुकिएगा, अभी आगे बहुत सारी चीजें आएंगी। अभी वो चंद्रमा किसके नक्षत्र में है, किसकी राशि में है, सबका रोल होता है, ठीक है। अभी कहीं ना कहीं से हमें स्टार्ट करना होगा ना, फर्स्ट स्टेप जब लेंगे फिर तो आगे तक जाएंगे। तो इसलिए फर्स्ट स्टेप पहले समझिए कि लग्न का सबलॉर्ड जो प्लेनेट है उसके हिसाब से, तो यदि चंद्र है तो चंद्र वाले नेचर आपको ज्यादा पसंद होंगे। चंद्र क्या है? डेयरी प्रोडक्ट को बताता है। हो सकता है ऐसी स्थिति में आप ज्यादा जो दूध, दही, मक्खन, लस्सी, ऐसा जो डेयरी प्रोडक्ट होता है उसके खाने के आप शौकीन हो सकते हैं, ये आपको ज्यादा पसंद हो सकता है। चंद्र ट्रैवलिंग को भी बताता है, तो आपको घूमना फिरना पसंद हो, आपको अच्छा लगता हो, ठीक है।
यदि लग्न का सबलॉर्ड मंगल है तो क्या होगा? जातक में मंगल का नेचर होता है, ठीक। मंगल का नेचर कैसा होगा? मंगल जोश को रिप्रेजेंट करता है, यानी जातक ज्यादा जोश होगा, जुनून होगा, फिजिकल एक्टिविटी में ज्यादा एक्टिव होगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि वो कुछ बोल देगा ना तो उस बोलने के बाद सोचेगा, यानी पहले वो नहीं सोचेगा, बाद में उसको लगेगा कि मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। ज्यादा तीखा खाना, मसालेदार खाना उसको पसंद होगा। अब ये चीजें थोड़ा डिपेंड भी करेगी। अभी मैं सूरत गया था, सब्जी में उधर लोग मीठा डाल देते हैं, चीनी डाल देते हैं। पानी पूरी हम लोगों के यहाँ क्या है, हम लोग तीखा खाते हैं, और मुझे एक जगह पानी पूरी मिली, वो मीठा था, पहली बार वो टेस्ट था। मतलब गुजरात में लोग ज्यादा मीठा पसंद करते हैं, नहीं तो उस परिवेश के हिसाब से भी डिपेंड करेगा जो टेस्ट वाला बात मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो बाकी नॉर्मली मंगल तीखे और मसालेदार भोजन को बताता है, तो जनरली उस जातक को वो पसंद होगी। बाकी उस परिवेश के अकॉर्डिंग आपको रिलेट करना पड़ेगा, ठीक है। यदि लग्न का सबलॉर्ड गुरु है तो क्या होगा? ऐसा पॉसिबल है कि जातक की एस्टॉर्ट पर्सनालिटी होगी। एस्टॉर्ट से मतलब है थोड़ा सा मोटा ताजा, वो बाई बर्थ वो चीजें हो जाती हैं, बाई बर्थ ही थोड़ा सा मोटा, एक प्लम्प फिजिक भी उसको बोलते हैं। और पेट के पास की जो चर्बी होती है ना, वो थोड़ा सा निकला हुआ आपको लगेगा, पेट की जो चर्बी है वो। बॉडी पर्सनालिटी को जुपिटर भी रिप्रेजेंट करता है और शुक्र भी, मतलब मोटापा की हम बात करें तो शुक्र जिस मोटापा को बताता है, यानी मोटे शरीर को, उसमें वजन पूरे शरीर में एक समान होता है। और गुरु जो बताता है वो क्या होता है कि पेट के पास चर्बी का हिस्सा बढ़ जाता है, जैसे जो लोग काउंटर पे बैठे होते हैं। सुकेश सर नमस्कार जी, आपका ये है बिल्कुल सही, गुजराती मीठा ज्यादा खाते हैं। यस सर, ये चीज है, इसलिए मैंने ये चीजें यहाँ जोड़ा, क्योंकि हो सकता है मंगल को देख के कोई आदमी गुजरात से या जहाँ उनका परिवेश है ना उसके अकॉर्डिंग कोई है तो वो लगे कि नहीं ये मैच नहीं कर रहा है, तो थोड़ा सा देखना होगा हमें समय काल परिस्थिति, इसलिए तो ज्योतिष में गोल्डन रूल कहा गया है, तो इस चीज को मैच करना पड़ेगा। तो जो मोटापा की हम बात कर रहे हैं, तो मोटापा क्या हुआ, जो गुरु का है वो पेट के आसपास और कमर के आसपास की चर्बी बढ़ जाती है। एक चीज और आप देखेंगे, गुरु की महादशा में या गुरु की अंतर्दशा में जनरली वजन बढ़ने लगता है। आप कितना भी कोशिश कर लो, कितना भी कोशिश से मतलब है कि डाइट कंट्रोल है उसके बाद भी, और सामान्य रूप से यदि वजन आपका घट नहीं रहा है तो गुरु की दशा या अंतर्दशा बीतने के बाद ही कम होगा, अदरवाइज उसमें बढ़ता है, क्योंकि गुरु विस्तार का कारक है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना होगा। और यदि लग्न का सबलॉर्ड आपका गुरु है या गुरु के नक्षत्र में है, या जो लग्न का सबलॉर्ड है वो गुरु के उप नक्षत्र में है या गुरु की राशियों में है, और खासकर जो वाटर वाला साइन है यानी 12 नंबर राशि में, तो इस स्थिति में ओवरऑल आपका शरीर सामान्य से थोड़ा सा मोटा होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। और उसमें भी यदि गुरु की महादशा आपको मिल गई तो फिर आप मान के चलो कि एकदम वजन बढ़ना ही बढ़ना है आपका।
शुक्र का जो मोटापा होता है वो थोड़ा सा अट्रैक्टिव होता है। जैसे साउथ इंडिया के जो हीरो होते हैं, आप देखिए थोड़े से मोटे हैं, लेकिन क्या है, पर्सनालिटी उनकी अट्रैक्टिव होती है। तो अभी गुरु को समझते हैं। लग्न का सबलॉर्ड गुरु, शरीर थोड़ा सा मोटा होगा। गुरु ज्ञान का कारक है, तो ऐसे लोग जो ज्ञान होता है ना उनका थोड़ा सा उपदेशात्मक हो जाते हैं। उपदेशात्मक का मतलब क्या हुआ कि मतलब कुछ भी आपको बोलेंगे ना तो थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि कुछ ना कुछ उपदेश दे रहे हैं, कुछ ज्ञान दे रहे हैं। एक थीसिस वाली जो बात होती है वो थोड़ा सा ज्यादा होती है। ये चीज गुरु में होगा। ज्ञान जिसके पास होगा वो थोड़ा सा आदमी इगोइस्टिक भी हो जाता है, ठीक है। तो वो चीज भी आपको देखने को मिलेगी कि लग्न का सबलॉर्ड यदि गुरु है, भले वो ईगो क्या है कि थोड़ा सा दो लोग चार लोग बड़ाई करें कि हम बहुत अच्छे ज्ञान वाले आप हैं, ऐसे ज्ञानी हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि ज्ञान होने के बाद कुछ घमंड भी आ जाती है, तो लोग स्वयं को एक पूजनीय वाली स्थिति होती है ना कि मेरी बड़ाई करें, ये वाली चीजें भी आ जाती है, ये नेचर हो जाता है, ये भी हो सकता है। गुरु है तो थोड़ा सा फेयर कॉम्प्लेक्शन यानी गोरा आदमी मिलेगा। ये भी डिपेंड करेगा आपके परिवेश के ऊपर, बैकग्राउंड के ऊपर, ठीक है। अब पता चले जैसे क्लाइंट उस परिवेश से बिलोंग करता है जहाँ ज्यादातर लोग सांवले होते हैं, काले होते हैं, तो फिर वहां हम गोरा को नहीं समझ पाएंगे। अदरवाइज मान लीजिए आपका कोई क्लाइंट है न्यूजीलैंड से, वहां तो काले लोग मिलेंगे नहीं। तो इस हिसाब से हमें समझना होगा गोरा और सांवले के बीच में। मतलब एक चीज नॉर्मली ऐसा है कि थोड़ा साफ सुथरे रंग को बताएगा। यदि लग्न का सबलॉर्ड शुक्र है तो क्या होगा, जातक का जो नेचर है वो शुक्र को रिफ्लेक्ट करेगा, यानी शुक्र जैसा अट्रैक्टिव पर्सनालिटी। अट्रैक्टिव का कोई ऐसा सर्वमान्य पैमाना नहीं है, समझ रहे हैं, किसी के नजर में कोई अट्रैक्टिव हो सकता है, दूसरे के नजर में वो नहीं भी हो सकता, ठीक। लेकिन क्या है कि वो आदमी जिस भी बैकग्राउंड से रहेगा, जैसा भी रहेगा, थोड़ा सच संवर के रहने की कोशिश करेगा। थोड़ा सा शौक उसको होगा ब्रांडेड कपड़ों का, खाने पीने की, ज्वेलरी की इसको शौक होगी, ठीक है। अब ये शौक को हम ऐसे समझते हैं जैसे कोई आदमी है महीने का 10,000 कमाता है, ठीक है, वो भले एक ही कपड़ा खरीदेगा, वो अपने हिसाब से 2,000, 3,000, 4,000 का कपड़ा खरीदेगा, क्योंकि उसको शौक है। मतलब सामान्य वे में इसको हम समझें तो एक आदमी भले जिसकी सैलरी 10,000 है तो वो 500, 800, 1000 रुपए के 2, 3, 4 कपड़े खरीद लिया। लेकिन शुक्र होने में क्या होगा, इस आदमी की जैसे ही लगन का सबलॉर्ड शुक्र है तो वो थोड़ा सा माइंडसेट होती है कि मेरे पास एक ही हो लेकिन ब्रांड का हो, अच्छा हो, ठीक है। खाने पीने का भी वही बात है, भले वो जैसे उसको बाहर खाना है कभी, वो कम ही खाएगा या महीने में एक बार ही खाएगा, लेकिन अपने कैपेसिटी के हिसाब से अच्छे रेस्टोरेंट या होटल में खाएगा, नाश्ता करेगा। तो ये शुक्र वाली चीजें उसको ज्यादा पसंद करेंगी, उसके लाइफ स्टाइल से लेके हाव भाव में आपको वो चीजें रिफ्लेक्ट होंगी।
बातचीत भी जो शुक्र वाले की होती है वो थोड़ा सा इंप्रेसिव होती है, थोड़ा अट्रैक्टिव होती है, वो लगभग जनरली लोग उसकी तरफ खींचे चले आते हैं, उसके बाद से प्रभावित होते हैं, भले वो एक शब्द बोले, एक लाइन बोले या 10 लाइन बोले। लग्न का सबलॉर्ड यदि शनि है तो क्या होगा, जातक में थोड़ा सा सुस्ती आलस देखने को मिलेगा, सुस्त नेचर का हो सकता है। सुस्त से मतलब ऐसा नहीं है कि आलसी होगा, जनरली कई बार लोग आलसी से रिलेट कर देते हैं शनि को, लेकिन एक्चुअल में क्या है ना कि ये लोग थोड़े से स्लो काम करते हैं। स्लो से मतलब कि अपने हिसाब से काम करेंगे, Slow and steady wins the race वाली स्थिति होती है कि ये लोग चूंकि शनि कर्म कारक है ना, तो कर्म कारक है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आलसी होगा, वो थोड़े से स्लो करेंगे, अपने हिसाब से काम करेंगे, लेकिन वो करेंगे। बॉडी पर्सनालिटी थोड़ी सी लीन एंड थीन हो सकती है, यानी थोड़े से दुबले पतले हो सकते हैं। शनि है तो मे बी उनका जो कलर है वो थोड़ा सा सांवला हो सकता है, मे बी, ये कोई जरूरी नहीं है कि होगा ही, लेकिन मे बी एक ऐसी पॉसिबिलिटी बनेगी। सांवले को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसे मान लो उनके घर में मदर फादर काफी गोरे हैं और उस काफी गोरे की तुलना में जैसे गेहुआ रंग होता है उस तरह का हो गया, तो उस लेवल में हम देखेंगे तो क्या हुआ, थोड़ा सा सांवला हुआ, ठीक है। तो ये चीजें भी देखने को मिल सकती है। ऐसे लोग थोड़े कम बोलते हैं, ज्यादातर सुनते हैं। लग्न का सबलॉर्ड यदि शनि है, मेहनती होते हैं लेकिन बातूनी नहीं होते, बोलते कम है, ज्यादातर स्थिति में सुनते हैं। यदि लग्न का सबलॉर्ड राहु है तो ऐसे लोग मिस्ट्रियस नेचर वाले होते हैं। राहु और केतु का एक बात यहाँ समझ लीजिए सिग्निफिकेंस। जनरली क्या होता है कि केतु का मोक्ष कारक समझते हैं और ज्यादातर लोग केतु का मतलब ये समझ लेते हैं कि जातक सन्यासी हो जाएगा, घर परिवार छोड़ देगा, दूर चला जाएगा। नहीं, केतु सन्यास का कारक है, लेकिन केतु और राहु में जो बेसिक सा अंतर है, राहु अटैचमेंट को बताता है और केतु डिटैचमेंट को बताता है। अब अटैचमेंट और डिटैचमेंट में क्या अंतर है, बेसिकली जो मैंने समझा है वो मैं आपको बता रहा हूं। आपने एक कार खरीदा, एक घर खरीदा, या कोई भी सिंपल एक मोबाइल फोन खरीद के लेके आए। जब राहु होगा, यानी लग्न का सबलॉर्ड, लग्न पे राहु का प्रभाव होगा, तो वो राहु वाला जातक सोचेगा कि ये मोबाइल मेरे पास भी होना चाहिए, मेरे पास भी आना चाहिए, कैसे इनके पास आया। और राहु यदि, और राहु तो स्वयं मैलेफिक है, और साथ में और उसके साथ में शनि का या और मंगल का प्रभाव यदि हो, तो उस स्थिति में, या फिर जो निगेटिव हाउसेज हैं 5 8 12, 5 8 12 भाव, कृष्णमूर्ति पद्धति में भावों की ज्यादा भूमिका होती है, तो यदि राहु 5 8 12 को रिलेट करता हो तो ज्यादातर स्थिति में ये जातक सोचेगा कि किसी भी तरह मेरे पास ये मोबाइल आ जाए, मुझे मिल जाए, यानी स्वयं के लिए सोचेगा। और केतु क्या है, वो केतु खुश होगा, यानी आपकी खुशी में भी वो खुश है, वो प्रसन्न है।
इसको एक और एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं कि कहीं मान लो आप जहां रहते हैं उस सोसाइटी में एक बहुत ही सुंदर फूल है, ठीक है, फूल सुंदर है तो राहु वाला सोचेगा उसको तोड़ के मैं रख लूं, मैं ले लूं, और केतु वाला उस सुंदर फूल को देख के खुश होगा। यानी केतु लेना नहीं चाहता, केतु देख के ही खुश होता है, पसंद होता है, यानी त्याग के द्वारा केतु खुश होता है और राहु लेकर खुश होता है। तो बेसिक सा डिफरेंस मैंने जो समझा है वो मैंने आपके सामने क्लियर किया। अदरवाइज आप सबका अपना अपना एक्सपीरियंस है, उस हिसाब से आप इसको रिलेट कर सकते हैं, कोई समस्या की बात नहीं है। तो लग्न का सबलॉर्ड यदि राहु है तो डेफिनेटली क्या होता है, अटैचमेंट ज्यादा होती है। जो भी ये मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है दुनिया में, वो सब होने की जातक की इच्छा होती है कि मेरे पास ये होना चाहिए। और यदि लग्न का सबलॉर्ड राहु शुक्र के नक्षत्र में हो या शुक्र के राशि में हो तो ऐसा पॉसिबल है कि जातक ज्यादातर जो घर में सुख सुविधा वाले सामान है उनको लेना पसंद करेगा, वो उसके पास होना चाहिए, उसका माइंडसेट होगा। अब ये आवश्यक नहीं है कि उसके पास है, क्योंकि है तो वो फाइनेंशियल कंडीशन पे डिपेंड करेगी ना। माइंडसेट ऐसा होगा कि मेरे घर में भी एसी हो, फ्रिज हो, बड़ी टीवी हो, बड़ी गाड़ियां हो, वो उसका माइंडसेट होगा, यानी ज्यादातर चीजें रखने का माइंडसेट होगा, ठीक है। पर्सनालिटी, बात विचार उसके रहस्यमयी हो सकती हैं, यानी आपको कुछ मिस्ट्रियस लगेगा। ऐसे लोग ड्यूअल पर्सनालिटी वाले होते हैं, इसका मतलब उनका चल कुछ और रहा होता है, दिखा कुछ और रहे होते हैं, ठीक है, यानी रिफ्लेक्ट अलग अलग होता है, वो क्लियर नहीं है कि सेम आपको पता चल जाए। लग्न का सबलॉर्ड यदि मर्क्यूरी है तो क्या होगा? मर्क्यूरी किसको रिप्रेजेंट करता है? मर्क्यूरी भी ड्यूअल प्लेनेट है, यानी द्वि स्वभाव। तो ऐसे लोग भी दो तरह की पर्सनालिटी डिजर्व करते हैं, रखते हैं। दो तरह से मतलब है कि जो एक्चुअल में वो होते हैं वो दुनिया को दिखाते नहीं है, और जो दुनिया को दिख रहा होता है वो एक्चुअल में होते नहीं है। यानी एक साथ वो आउटर और इनर दोनों वर्ल्ड से कनेक्ट होते हैं। मर्क्यूरी है तो डेफिनेट सी बात है कि बोलचाल की जो उनकी अपनी शैली होगी, बातचीत करने का जो अंदाज होगा, वो आपको मर्क्यूरी जैसा होगा, इंप्रेसिव लगेगा। जैसे एक बिजनेसमैन, व्यापारी की जो बातचीत होती है वो तरह का नेचर आपको मिलेगा, यानी वो आपको प्रभावित कर सकते हैं, प्रभावित करेंगे। ये चीज मर्क्यूरी में मिलेगा। जनरली मर्क्यूरी वाले जो पर्सनालिटी होती है, ये लोग थोड़ा सा, आप इसको चंचल स्वभाव वाले भी बोल सकते हैं, थोड़ी सी चंचलता इनमें देखने को मिलेगी और समय के साथ सेल्फ एडजस्ट कर लेते हैं, कैसी भी परिस्थिति हो, समय हो, वो एडजस्ट करने में माहिर होते हैं। लग्न का सबलॉर्ड यदि केतु है तो क्या होगा? केतु किस चीज को बताता है? केतु डिटैचमेंट को बताता है, यानी ऐसे लोग को त्याग की भावना होगी, लालच वाला स्थिति नहीं होगा। साथ ही साथ ये लोग स्पिरिचुअल माइंड के होते हैं, यानी आध्यात्मिक। आध्यात्मिक से मतलब है कि जो भी जिस धर्म को बिलोंग करते हैं, जैसे हिंदू धर्म के हैं तो जो भी उनकी परंपरा है, जो भी ग्रंथ है, धार्मिक ग्रंथ है, ज्योतिष है, VASTU है, जो भी चीजें उसको वो अच्छे तरीके से रिलेट करते हैं, यानी उसको पढ़ते हैं, उसका ज्ञान, उसको नॉलेज उनका होता है। यानी इस फिजिकल वर्ल्ड के साथ साथ जो एक स्पिरिचुअल वर्ल्ड है उससे उनका कनेक्शन आपको उनके बातों से भी दिख जाएगा। ये लोग बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर होते हैं। मोटिवेशनल स्पीकर का मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि बस बोलचाल हल्ला करके किसी को अपनी बात कहना, ये आपको आपकी जिंदगी से रिलेटेड कुछ ऐसे दो चार बातें बोलेंगे जो आप पे काफी गहरा प्रभाव छोड़ सकता है। तो ये चीज इनमें देखने को मिलेगी। ओवरऑल शायद मैंने 9 ग्रहों से रिलेटेड पूरी इंफॉर्मेशन आपको दे दी, यानी लग्न के सबलॉर्ड जो सूर्य से लेके यहाँ केतु तक होगा, तो क्या क्या आपको देखने को मिलेगा। इसमें कुछ पूछना है या कोई प्लेनेट छूटा है तो आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज हम लोग आगे बढ़ेंगे। किसी का कोई क्वेश्चन है आप अनम्यूट कर सकते हैं, यदि किसी का हो तो बोलिए, नहीं तो फिर विकास जी आपका कोई क्वेश्चन है? नहीं है। चलिए, ये था लग्न का सबलॉर्ड जब अलग अलग प्लेनेट हो, यानी जो पूरे 9 प्लेनेट हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपने चीजों को समझा। अब मैं एक छोटा सा बात आपको इसमें बताता हूं। लग्न का सबलॉर्ड जो प्लेनेट होगा वो किसी न किसी हाउस को रिप्रेजेंट करता है, यानी उसका सूचक होता है, उसका रिजल्ट देता है। ठीक है, एक सामान्य शब्दों में समझें तो यदि लग्न का सबलॉर्ड फर्स्ट हाउस में बैठा हो तो वो पहले भाव का सूचक हो गया, यानी उसका रिजल्ट देगा। तो कोई भी ग्रह जहां बैठता है और जहां उसकी राशि होती है उन दोनों का रिजल्ट देता है। ठीक है, यानी उनका सूचक हो जाता है। बेसिकली कोई भी ग्रह अपने नक्षत्र स्वामी का रिजल्ट देता है। यदि सूर्य मंगल के नक्षत्र में है तो मंगल जितने भावों का रिजल्ट दे रहा होगा तो सूर्य पहले उसको स्ट्रांगली देगा। ठीक है, तो मंगल जिनका रिजल्ट दे रहा होगा तो मंगल के लिए भी हमें समझना होगा ना कि मंगल किसका किसका रिजल्ट देगा। तो मंगल जहां बैठा होगा उसका, और मंगल की जहां राशियां होंगी उसका भी रिजल्ट देगा। ये जनरल सिग्निफिकेटर हो गया। वैसे प्राइम सिग्निफिकेटर में जाएंगे तो वो कम हो जाते हैं। जब सिग्निफिकेटर वाली हमारी क्लास होगी तो उसमें और डिस्कशन होगा, क्योंकि सिग्निफिकेटर जो है यानी सूचक है वो दो प्रकार के होते हैं, एक जनरल और एक प्राइम। जनरल सिग्निफिकेटर में कई बार ऐसा होता है कि कुछ आपको वो भाव दिखते हैं लेकिन उस भाव के रिजल्ट नहीं मिलते। दिखते से मतलब है किसी खास, मान लो फिफ्थ हाउस हम चाइल्ड बर्थ के लिए बात कर रहे हैं, आपको वो ग्रह 4 और 5 दोनों भाव का रिजल्ट दिखा रहा है, तो हमें क्या लगेगा कि पांचवें भाव का रिजल्ट मिलना चाहिए। यदि पांचवा भाव जनरल सिग्निफिकेटर है तो उसका रिजल्ट नहीं मिलेगा। यदि चौथा भाव प्राइम सिग्निफिकेटर बन गया तो प्राइम वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसी के रिजल्ट मिलते हैं। तो प्राइम सिग्निफिकेटर फोर्थ हाउस है तो फिफ्थ का रिजल्ट चाइल्ड बर्थ के केस में आपको नहीं मिलेगा।
कई बार क्या है, 4 और 5 दोनों कुछ घटनाक्रम के लिए सपोर्टिव होते हैं। जैसे पढ़ाई के लिए आप टीचर हैं, टीचिंग करते हैं या पढ़ रहे हैं, तो पढ़ रहे हैं तो किताबी ज्ञान को चौथा भाव बताता है और जो आपका सेल्फ इंटेलिजेंस है उसको पांचवा बताता है। तो उस किस्म में आपको 4 और 5 दोनों के रिजल्ट मिलेंगे। क्योंकि इस चीज को जब आप देखेंगे अपने जीवन में या किसी भी अलग अलग घटनाक्रम के रेस्पेक्ट में, तो आपको पता चलेगा एक आदमी चौथा भाव घर में है, कहीं ना कहीं घर में तो है, मदर का सुख है, लेकिन वो अपने पूरे जीवन में प्रॉपर्टी नहीं खरीद पाया। प्रॉपर्टी भी तो फोर्थ हाउस का ही है ना। तो एक लग्न आधारित रिजल्ट होता है और एक लग्न से स्वतंत्र होता है, समझ रहे हैं। लग्न आधारित जैसे उसकी मदर और लग्न से स्वतंत्र जैसे उसका घर, गाड़ी, प्लॉट, ठीक है, जो वो स्वयं से खरीदना चाहता है। तो ये चीजें आगे अभी मिलेगा, वो आगे का है, वो मैं एक एज फॉर एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ। फिफ्थ हाउस, लव मैरिज, शादी हुई, लेकिन जीवन में क्या है, चाइल्ड बर्थ नहीं है। लव जब हुआ पांचवें भाव का ही घटनाक्रम है, लेकिन बच्चा नहीं है, तो पांचवें भाव का ही है, समझ रहे हैं। तो ये चीजें कहीं ना कहीं जनरल और प्राइम सिग्निफिकेटर का अच्छा रोल होता है। क्योंकि लव के बाद मैरिज हुआ तो पांचवा और सातवां भाव दोनों एक दूसरे के लिए सपोर्टिव हुए, वहां काम करेगा। लेकिन जब चाइल्ड बर्थ के लिए देखेंगे तो पांचवे के साथ चौथे की भी भूमिका होगी, यानी चौथा निगेट करता है और पांचवा सपोर्ट करता है। अभी छोड़िए, अभी वहां तक हमें नहीं जाना, हम अभी जो BTR के लिए पढ़ रहे हैं तो उस पर हम फोकस करते हैं। यानी किसी का भी आप BTR करना होगा तो लग्न का सबलॉर्ड जो भी प्लेनेट होगा उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, उसके नेचर को जज करना है। पहला स्टेप आपका ये होगा। दूसरा स्टेप क्या है कि वो प्लेनेट जिस हाउस में बैठा होगा उस हाउस से रिलेटेड समझ लीजिए। सिर्फ बैठा होता है उसका तो रिजल्ट देगा ही, उसकी राशि जहां होगी उसका भी देगा, ठीक है। इसमें यह है कि लग्न का सबलॉर्ड यदि फर्स्ट हाउस में हो, फर्स्ट हाउस में बैठा हो या फर्स्ट का रिजल्ट दे रहा हो, तो ऐसा जातक सेल्फ सेंटर्ड होता है। सेल्फ सेंटर्ड को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि उसके लिए स्वयं ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। उसकी जो इच्छा है, उसकी जो आकांक्षा है, उसके जो रिक्वायरमेंट है, फर्स्ट प्रायोरिटी उसका है। एक तरह से आप इसको ईगो और अहम की भावना भी समझ सकते हैं, यानी उसके लिए वो सेल्फ ज्यादा प्रायोरिटी लिस्ट में टॉप पे है, ठीक है। हम की बजाय मैं की वो बात करता है, मतलब लोगों को एक साथ जो जोड़ने की बात छोड़ के वो अपने आप को ऊपर रखता है, यानी उसकी बातों से भी आपको दिखेगा हर एक स्थिति में मैंने किया, मैं हूं, मेरे कारण, मेरे बदौलत, ये चीजें वो आपको देखने को मिलेगी। यदि लग्न का सब लॉर्ड सेकंड हाउस में बैठा है या सेकंड का रिजल्ट दे रहा है, तो ऐसे केस में ये जातक सेकंड क्या है, परिवार का है, यानी परिवार के लिए डिवोटेड होता है, अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर गुजरने वाला होता है। और शुरू से लास्ट तक इसके प्रायोरिटी लिस्ट में फैमिली टॉप पे होती है, क्योंकि सेकंड हाउस है। सेकंड हाउस क्या है, धन का है, बैंक बैलेंस का भी है। तो ये चीज भी उसके दिमाग में, इसके सबकॉन्शियस पे घूमती रहती है कि कैसे पैसा आए, कैसे पैसा बचे, कैसे मैं पैसा कमाऊं। ठीक है, कमाएगा तब तो बचेगा। यानी सेकंड हाउस इसके जीवन में हमेशा चलता रहेगा। यदि लग्न का सबलॉर्ड थर्ड हाउस को बताए तो क्या होगा? थर्ड हाउस ट्रेवलिंग का है, ट्रेवलिंग का शौक हो सकता है। छोटे भाई बहन का है तो छोटे भाई बहनों के प्रति इसका प्यार मान सम्मान ज्यादा होगा, यानी ये उनके प्रति ज्यादा डिवोटेड होगा। थर्ड हाउस कम्युनिकेशन का भी है, आर्गुमेंट का भी है। अब कम्युनिकेशन और आर्गुमेंट कैसा होगा वो तो बाद में डिपेंड होगा कि वो इसके साथ और कौन से भाव हैं, लेकिन वो भी एक नेचर मिलेगा, समझ रहे हैं। यदि थर्ड हाउस के साथ 11th house है तो अच्छे कम्युनिकेटर हो सकता है, बातचीत का तरीका उसका अच्छा होगा। और यदि लग्न का सबलॉर्ड शुक्र हो के फिर थर्ड का रिजल्ट दे रहा हो तो उसकी बातचीत काफी अच्छी होगी। लेकिन यदि लग्न का सबलॉर्ड मंगल होके और 3-8 का रिजल्ट दे रहा है तो इसका मतलब ये जाता गाली गलौज वाला, बातचीत में कुछ भी बोल देगा, ये वाला नेचर हो सकता है। तो इसलिए अभी धीरे धीरे वो भी आपको मिलेगा। अभी सिंपल ये समझते हैं कि लग्न का सबलॉर्ड थर्ड हाउस में बैठा है या थर्ड का रिजल्ट दे रहा है तो भाई बहन के प्रति ज्यादा डिवोटेड होगा। साथ ही साथ उसको यात्रा करना, ट्रेवलिंग करना, घूमना, कुछ लिखना पढ़ना, डायरी लिखना भी उसको पसंद हो सकता है। ब्लॉगिंग करना, फेसबुक यूट्यूब पे जो कुछ पोस्ट लिखते हैं यूट्यूब पे आपके कम्युनिटी सेक्शन में, ऐसा कुछ मतलब लिखने का शौक होगा, वो कुछ ना कुछ लिखेगा, लिख के अपनी भावना को व्यक्त करेगा। लग्न का सबलॉर्ड यदि फोर्थ हाउस में बैठा हो या फोर का रिजल्ट दे रहा हो तो फर्स्ट हाउस के लिए फोर्थ हाउस हेल्थ के मैटर में निगेटिव होता है। निगेटिव से मतलब है वो वीक इम्यूनिटी को बताता है, ठीक है, यानी कहीं ना कहीं जातक को हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है और उसकी इम्यूनिटी वीक हो सकती है। यदि लग्न का सबलॉर्ड मर्क्यूरी हुआ या मर्क्यूरी की राशि में ये हुआ या उसके नक्षत्र में हुआ तो जातक को स्किन रिलेटेड डिजीज भी हो सकते हैं, होने की पॉसिबिलिटी होती है। अदरवाइज वो कब होगा वो तो दशा के अकॉर्डिंग है, लेकिन एक पॉसिबिलिटी बनेगी, क्योंकि जब इम्यूनिटी वीक होता है तो स्किन डिजीज होती है, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम। तो लग्न का सबलॉर्ड जब फोर्थ में बैठा तो फर्स्ट हाउस के लिए चौथा या हेल्थ वाइज निगेटिव हुआ। बाकी फिर फोर्थ हाउस जातक अपनी माँ के ज्यादा करीब होगा, मदर का सुख उसको मिलने की पॉसिबिलिटी बनेगी। साथ ही साथ जो फोर्थ हाउस है एजुकेशन का भी है, ऐसा जातक कुछ ना कुछ पढ़ने का शौकीन होगा, यानी कहीं भी जैसे गया कुछ बुक स्टॉल पे बुक लेके पढ़ा या फिर मोबाइल में ही है कुछ पीडीएफ पढ़ा, यानी पढ़ेगा।
लग्न का सबलॉर्ड जब पांचवें का, अभी चौथा बाकी है, लेकिन यहाँ पे एक प्रैक्टिकल डिफरेंस आपको बता रहा हूँ। लग्न का सबलॉर्ड यदि चौथे का रिजल्ट दे रहा होगा तो ऐसे जातक बुक्स पढ़ने का ज्यादा शौकीन होगा, इसको किताबी कीड़ा कह सकते हैं। लेकिन लग्न का सबलॉर्ड यदि पांचवें का रिजल्ट दे रहा हो, चार नहीं हो, तो ये लोग थोड़ा सा इंटेलिजेंस पावर इनका ज्यादा होता है। ये लोग किसी भी टॉपिक को, किसी भी बुक को लंबे समय तक नहीं पढ़ेंगे। 10 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटे पढ़े, फिर उसको प्रैक्टिकली रिलेट करेंगे, या उतने डीप लेवल जैसा फोर्थ हाउस वाला पढ़ता है वैसे ये लोग नहीं पढ़ेंगे फिफ्थ वाले। क्योंकि क्या है, फिफ्थ वाले ज्यादातर प्रैक्टिकल नॉलेज गेन करना चाहते हैं, प्रैक्टिकली चीजों को समझना चाहते हैं। इसलिए अभी फिर हम वापस फोर पे चलते हैं। यदि लग्न का सबलॉर्ड फोर का रिजल्ट है या फोर में बैठा है, तो जो घर है, गाड़ी है, यानी फोर्थ हाउस का जो मेन कंसर्न है वो उस पर ज्यादा चीज देखने को मिलेगी। यहाँ एक चीज और मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं। लग्न का सबलॉर्ड चौथे में बैठा है या चौथे का रिजल्ट दे रहा है, ठीक है, और जो सबलॉर्ड है, मान लेते हैं लग्न का सबलॉर्ड है सूर्य और सूर्य का सबलॉर्ड है शुक्र, ठीक, तो इस स्थिति में इस जातक का मेन कंसर्न जो फोर्थ हाउस का है ना, प्लॉट है, गाड़ी है, मकान है, ये ज्यादा कंसर्न होगा। और यदि जो लग्न का सबलॉर्ड यानी सूर्य है, ये यदि चंद्र के उपनक्षत्र में है तो चंद्र से संबंधित, चंद्र मदर को रिप्रेजेंट करता है, तो मां के ज्यादा करीब होगा, ठीक है। हो सकता है जो लोग पहली बार समझ रहे हैं, वीडियो देखिएगा तो दोबारा आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया है, समझिए। फिर से इस पॉइंट को रिपीट कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। लग्न का सबलॉर्ड मान लेते हैं सूर्य है, वो चौथे भाव में बैठा है, तो इतना तो फिक्स हो गया ना कि चौथे भाव के रिजल्ट इस जातक के जीवन में ज्यादा इन्वॉल्व होंगे। अब यहां भी आपको लगता है कि थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो लग्न का सबलॉर्ड यदि सूर्य, उसका उपनक्षत्र स्वामी यानी सूर्य का सबलॉर्ड यदि शुक्र है, तो शुक्र क्या है, महंगी गाड़ियों का, महंगे घर को। अब महंगे का कोई एग्जैक्ट पैमाना नहीं है। यदि आप महीने के 50,000 कमाते हैं तो हो सकता है कोई 50 लाख वाले सामान आपके लिए महंगे की कैटेगरी में आएगा, लेकिन यदि कोई महीने का 5 लाख कमाता है तो उसके लिए 5 करोड़ वाला महंगे की कैटेगरी में आएगा, उसके लिए 50 लाख वाला सस्ता होगा, ठीक है। तो आपके फाइनेंशियल कंडीशन पे डिपेंड करती है कि वो महंगा और सस्ता क्या है। पैसा जब नहीं है तो सस्ता सामान भी महंगा होगा, और जब पैसे हैं जिस लेवल का आपका रिक्वायरमेंट जो आप चाहते हैं, तो फिर महंगा सामान जो दूसरे के लिए महंगा है वो आपके लिए सस्ता होगा, सिंपल सी बात। तो जो भी प्रेडिक्शन है वो क्लाइंट के परिस्थिति के अनुसार है, उसके समय काल परिस्थिति के अकॉर्डिंग। तो लग्न का सबलॉर्ड यदि सूर्य है, चौथे में बैठा है, और सूर्य का सबलॉर्ड शुक्र है, तो इस स्थिति में ये जातक महंगी गाड़ियों और घर का शौकीन होगा।
लग्न का सबलॉर्ड यदि सूर्य है, चौथे में बैठा है और सूर्य का उप नक्षत्र यदि चंद्रमा है, तो जातक अपने मदर के ज्यादा करीब होगा, यानी माँ का कंसर्न इसके पूरे लाइफ में चलेगा। क्लियर है? इसके बाद आगे बढ़ते हैं। यदि लग्न का सबलॉर्ड कोई भी प्लेनेट है, फिफ्थ हाउस में बैठा है या फिफ्थ का रिजल्ट दे रहा है, तो पांचवा भाव इसके जीवन में पूरी तरह से चलेगा। पांचवा मीन्स क्या है? प्रेम संबंध हो गया, चाइल्ड बर्थ हो गया, यानी बच्चा हो गया, बच्चे से प्रेम ज्यादा, बच्चे से जुड़ा हुआ, ठीक है। पांचवा भाव धर्म त्रिकोण का भाव है, तो धार्मिक नेचर का भी हो सकता है, पूजा पाठ भी कर सकता है, या हो सकता है पूजा पाठ ना भी करे तो नेचर उसका धार्मिक वाला होगा। पांचवा भाव क्या है? लोगों के हीलिंग के लिए भी है, लोगों के असिस्टेंस के लिए भी है, यानी ऐसा जातक लोगों की मदद करने का, लोगों को अच्छे काउंसलिंग करने का, अच्छे काउंसलर भी ये लोग होते हैं, यानी कैसे भी परिस्थिति हो तो लोगों को मोटिवेट करते हैं, तो ये स्थिति भी देखने को मिल सकती है, अच्छे मोटिवेटर भी हो सकते हैं। लग्न का सबलॉर्ड यदि छठे भाव में बैठा हो या 6 का रिजल्ट दे रहा हो, तो 6 यानी बीमारी, ठीक है, नौकरी, ऋण, रोग, ऋण, शत्रु, ये होता है ना, तो इसकी पॉसिबिलिटी इसके जीवन में होने की ज्यादा होगी। साथ ही साथ ऐसा जातक अपने मामा के यानी उस परिवार के ज्यादा करीब होता है, और ऐसे जातक के यदि हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम हो, खासकर बच्चा हो यदि जो होते ही बीमार रह रहा है, तो मामा के घर चले जाना एक अच्छी रेमेडी हो जाती है, क्योंकि मामा को हम 6th house से देखते हैं। तो यदि बच्चा है, बीमार है, तो बीमार से मतलब ये ऐसा समझो कि कुछ नॉर्मल डिजीज होती हैं वो तो चलती हैं, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसा है कि बार बार 6 महीना, 1 साल या 2 साल का हो गया, कोई ना कोई बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही है दवा चलने के बाद भी, तो ऐसी स्थिति में क्या करना है, बच्चा यदि अपने मामा के घर चला जाए, फिर वहां पे ट्रीटमेंट हो और बाकी रेमेडीज आप करेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। मान लो किसी कारणवश मामा के यहाँ जाना पॉसिबल नहीं है, तो रोज यदि पॉसिबल हो तो मामा के साथ बातचीत हो जाए, ठीक है। अब यदि छोटा बच्चा है 6 महीने 1 साल का तो ठीक है, वो तो बात करेगा नहीं, लेकिन क्या होता है जैसे आजकल वीडियो कॉल का जमाना है, मामा ने उसको देखा, ठीक है, बच्चे को, तो एक उसकी बातचीत हुई, बच्चों के कान तक गया, तो वो क्या हुआ, एक एनर्जी का एक्सचेंज हो जाएगा। जो लोग आप में से हीलिंग वगैरह करते होंगे उनको पता होगा, हीलिंग एनर्जी कहीं भी आदमी, आप यहाँ आए, कोई आपका क्लाइंट यूएस में है तो आप हीलिंग कर सकते हैं। वो एनर्जी की कोई बाउंड्री नहीं होती है कि नहीं इतना दूर नहीं जाएगा, यहीं तक जाएगा, ऐसा होगा। तो वो एक काम करेगा, वो एक उसके लिए हीलिंग एनर्जी ही है, मामा का साथ, मामा का कनेक्शन। तो ये चीज आप इसको ट्राई कर सकते हैं। लग्न का सबलॉर्ड वहीं यदि छठे भाव में या छठे का रिजल्ट दे रहा हो, तो ऐसे लोग जानवर पालने के भी शौकीन हो सकते हैं, जानवरों से उनको लगाव हो सकता है, खासकर जो पालतू जानवर कुत्ता, बिल्ली या गाय जो आप रखते हैं, तो वो ज़्यादा आपको पसंद हो सकता है। वो अलग बात है कि आपके लिए रिजल्ट कैसा देगा, अभी उसके लिए फिर 6 हाउस को भी देखना होगा, लेकिन यहाँ फर्स्ट हाउस आप स्वयं है तो आपके नेचर और आपके माइंडसेट को जज किया जा रहा है, तो वो एक लगाव आप में हो सकता है।
यदि लग्न का सबलॉर्ड सातवें का रिजल्ट दे रहा हो, सेवेंथ हाउस का, तो ये क्या हुआ, सेवेंथ हाउस पार्टनर का हुआ, आपके स्पाउस का हुआ, यानी पति या पत्नी का हुआ, आपके बिजनेस का हुआ। तो ये चीज आपके सेंटर पॉइंट में रहेगा, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, ये यानी ये आपके लिए घूमता रहेगा। आप इसमें ये भी हो सकता है कि आप अपने जो पार्टनर हैं या जीवन साथी हैं तो थोड़े से आप डोमिनेटिंग हो सकते हैं उस रिश्ते में, यानी आपको ऐसा लगेगा कि मैं जो कहूँ, मेरी जो इच्छा है उसी के अकॉर्डिंग काम हो, ठीक है। ये भी चीजें आपके दिमाग में आ सकती हैं। यदि लग्न का सबलॉर्ड आठवें में बैठा हो, एट्थ हाउस में है, एट्थ हाउस क्या है, एट्थ हाउस टेंशन का है, परेशानियों का भाव है। नॉर्मली पीछे भी मैंने क्लास में आपको बताया था जब हमने 12th house से रिलेटेड चीजें पढ़ी थी, तो एट्थ हाउस क्या है, वो टेंशन, परेशानी, दुख का है। एट्थ हाउस से जुड़ा हुआ आप काम करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो परेशानी खत्म हो जाएगी, चीजें ट्रांसफॉर्म होती हैं, खत्म नहीं होती। यानी वो अपने साथ दो रिजल्ट, हर एक हाउस अपने साथ दो रिजल्ट लेके चलता है, एक टू बी, एक होने वाला, और एक टू do करने वाला। आप करेंगे तो करने वाला ही ट्रांसफॉर्म होगा, जो होने वाला है वो होगा, उसमें कोई कंट्रोल नहीं है। सिंपल सी बात है। एक डॉक्टर हैं, गाड़ी से जा रहे हैं, एक्सीडेंट हो जाता है, मर जाते हैं, सिंपल सी बात है। तो उस आखिर उसके जीवन में वो समस्या थी, एट्थ हाउस का एक्टिवेटेड था तभी तो रिजल्ट मिला ना, वो चीजें होती हैं। तो इसलिए एट्थ हाउस में यदि लग्न का सबलॉर्ड आठवें का रिजल्ट दे रहा हो या आठवें में बैठ गया, तो मान के चलिए जातक के जीवन में लाइफ लॉन्ग टेंशन हो जाती है, तो वो एक टेंशन का कारक बन जाता है। और इस टेंशन के कारण कुछ ना कुछ परेशानियां और हर्डल्स, एट्थ हाउस क्या है, परेशानियों का भी है, तो वो हर्डल्स भी उसके जीवन में एक एक दो आते रहेंगे। कई बार ऐसा भी होगा कि वो ना चाहते हुए भी किसी ना किसी परेशानी में पड़ जाएगा, दूसरे के कारण भी परेशानी में पड़ जाएगा। तो ये लग्न का सबलॉर्ड एट्थ का रिजल्ट देगा तो आपको देखने को मिलेगा। ये जातक सेक्रेटिव नेचर का होगा, यानी इसके मन में जो चल रहा हो वो किसी को नहीं बताएगा। अब क्या होगा, जब आप BTR करेंगे ना, तो हो सकता है वो आदमी सामने ना हो, उसके घर वाले कोई, उसको माँ हो, बाप हो, भाई हो, तो वो कहेंगे हम इसको जानते हैं। अरे जानते हैं कि आप स्वयं वो थोड़ी हैं, उसके मन में क्या चल रहा है वो अपने दाहिने हाथ से जो काम करेगा वो बाएं को नहीं बताएगा, तो फिर आप तो दूर के आदमी हो गए। तो इसलिए BTR जब करें तो वो आदमी पार्टिकुलर सामने हो तो ज्यादा बेटर होगा कि वो अच्छे से बताएगा। क्योंकि लगन का सबलॉर्ड जब आठवें का रिजल्ट देगा, एट्थ में बैठा हो या आठवें का रिजल्ट दे, तो वो निश्चित सी बात है वो पूरा बात बता भी देगा तब भी वो 70% के आसपास नहीं बताएगा, बाकी 20, 30, 40% वो बात नहीं बताएगा। ठीक। लग्न का सबलॉर्ड यदि नाइन्थ में बैठा हो या नाइन्थ का रिजल्ट दे रहा हो तो क्या होगा, नाइन्थ भाव पिता का होता है कृष्णमूर्ति पद्धति के अनुसार, तो पिता के ज्यादा नजदीक हो सकता है ऐसा जातक। धर्म त्रिकोण का भी भाव है तो ज्यादा आध्यात्मिक नेचर का होगा, और ऐसे आदमी को अपने बिजनेस में, नौकरी में प्रॉब्लम आती है। क्यों आती है? बिजनेस है, नौकरी यानी जो पैसा से रिलेटेड काम है, वो अर्थ त्रिकोण यानी 2, 6, 10 का है, तो 10वें का 12वां नाइन्थ हाउस हुआ, तो ऐसे जातक क्या है, प्रैक्टिकली नौकरी में तो ठीक है, यदि खासकर गवर्नमेंट जॉब लग गई तो जीवन निर्वाह हो जाएगा। अदरवाइज यदि ये लोग बिजनेस में आ जाते हैं और खासकर ऐसा बिजनेस का इनका ऑपरेशन है जिसमें इनको उधार वगैरह देना है तो नुकसान लगना पक्का है, स्वाभाविक है। क्योंकि ये लोग क्या है, किसी को मना नहीं करेंगे, पैसे किसी से जल्दी फोर्सफुली मांग नहीं पाएंगे तो इनको नुकसान होगा। तो वैसे पूरी कुंडली के बाद ही कुछ चीजें निकलेंगी, लेकिन फर्स्ट प्राइमरी तौर पे यदि देखें लग्न के सबलॉर्ड को देखते हुए तो हम ऐसा कह सकते हैं कि इस जातक को बिजनेस से बचना चाहिए। बिजनेस वो करें जिसमें कैश में डीलिंग हो, पूरा चीज किसी को उधार देने वाली सिचुएशन ना हो, सब पेन एंड पेपर हो, मतलब पूरी सावधानी के साथ करें तो अच्छा, अदरवाइज इनको बिजनेस नहीं करना चाहिए। धर्म कर्म वाले धार्मिक नेचर के हो सकते हैं, ये चीज तो आपको पता चलेगा। बड़ों का सम्मान करने वाले, गुरु का सम्मान करने वाले, ये चीज देखने को मिलेगा। लग्न का सबलॉर्ड यदि दसम में बैठा हो या 10th का रिजल्ट दे रहा हो तो क्या होगा? 10th house क्या है? मान सम्मान प्रतिष्ठा का है, तो प्रतिष्ठा इनको मान सम्मान पसंद होगा, जो एक अथॉरिटी है वो इनको पसंद होगा। लीडरशिप जैसा, यानी किसी भी चीज का नेतृत्व करना, लीडिंग करना, ये इनको पसंद होगा। राजनीति वगैरह में भी इनके जाने की इच्छा हो सकती है, राजनीति में नहीं भी गए तो जहां है उस काम में टॉप पे होना, कि लोग जाने, मान सम्मान की जो इच्छा होना, वो इनको पसंद होगा, इनको अच्छा लगेगा। लग्न का सबलॉर्ड यदि 11वें में बैठा हो या 11वें का रिजल्ट दे रहा हो तो ये आदमी अपनी इच्छा किसी तरह पूरा करेगा या हो जाएगी, उसकी इच्छा को कोई दूसरा पूरा करा देगा। समझ रहे हैं? लग्न का सबलॉर्ड 11वें में बैठे या 11वें का रिजल्ट दे रहा है, हो जाएगा, खुद से करेगा। अदरवाइज मान लो जैसे बच्चे के लिए हम बात कर रहे हैं तो कई बार क्या होगा, जैसे दो बच्चे हैं किसी के या तीन बच्चे आप घर में देखोगे तो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका अपना नेचर या जिद ऐसा होता है कि गार्जियन पहले उसका रिक्वायरमेंट पूरा करेगा, बाद वाले को समझा के किसी भी तरह से करके रुक जाओ पहले इसका कर देते हैं। तो वो 11वां भाव है, वो इच्छा स्वयं पूरा करे या कोई दूसरा करे उसके लिए, वो पूरा होगा, ये फैक्ट है। अब पूरा होगा से मतलब अब 100% नहीं मान लेंगे, नॉर्मली कुछ चीजें तो होनी है, कुछ नहीं होनी है। नॉर्मल सामान्य हम दृष्टिकोण से देखें तो इनकी इच्छा पूरा होती ही है, हो जाती है। यदि लग्न का सबलॉर्ड 12वें में बैठा हो या 12वें का रिजल्ट दे रहा हो तो क्या होगा, ये लोग विदेश, घर से दूर सफलता प्राप्त करेंगे। यदि घर पे हैं जहां जन्म स्थान है तो ऐसा पॉसिबल है कि इनको नुकसान ज्यादा हो और हेल्थ रिलेटेड इश्यूज का भी सामना करना पड़ सकता है। ये लोग देर तक सोने वाले भी हो सकते हैं, यानी लंबे समय तक सो रहे हैं, सूर्य निकलने के बाद तक सो रहे हैं, और लेट नाइट सोने जाएं ऐसा भी पॉसिबल है। 11 बजे, 12, 1, 2 बजे जो भी बज जाए उस समय इनका सोने जाने का आदत हो। खर्च करने के भी शौकीन होंगे या फिर इनके पास से पैसा खर्च होता जाएगा, किसी भी प्रकार से करें। दूर घूमना भी इनको पसंद होगा। लग्न का सबलॉर्ड जिनका 12वें भाव में है, ऐसे लोग यदि खर्च से परेशान है तो इनको कुछ न कुछ पैसा म्यूचुअल फंड या किसी भी प्रकार में इस तरह से इन्वेस्ट करना चाहिए कि पैसा इनके पास से चला जाए, फिर जब इनको जरूरत हो, जैसे म्यूचुअल फंड में आप डालते हैं तो क्या हुआ, कुछ म्यूचुअल फंड है जिसका 1 साल का लॉक इन पीरियड होता है, यानी उसके पहले आप निकालेंगे तो पैसा कटेगा, अदरवाइज 1 साल के बाद आप निकाल सकते हैं। तो चूंकि पैसा तो आपके पास से जाना है, तो हर एक महीने 2, 5, 10, 20 हजार का आपने ऐसा फंड फिक्स कर दिया कि वह ऑटो डेबिट हो जाएगा आपके अकाउंट से, यानी खर्चों के रूप में आप सेविंग कर सकते हैं। अदरवाइज ऐसे आप पैसा सेव करेंगे, अकाउंट में रखेंगे तो कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि आपका पैसा चला जाएगा, चाहे आपके कारण जाए या आपके परिवार में किसी के कारण जाए। ठीक है, तो ये मैंने आज आपको BTR यानी बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन टॉपिक के अंतर्गत फर्स्ट हाउस का जो सबलॉर्ड है, अलग अलग प्लेनेट है और वो 1 से लेके 12 भाव जो अलग अलग रिजल्ट देता है, इसके अकॉर्डिंग बताया। अभी फर्स्ट हाउस से रिलेटेड कुछ और मैटर है, फिर सेकंड हाउस, ऐसे करते करते 12 भाव का करना होता है। क्योंकि 1 से लेके 12 भाव का जब आप प्रिडिक्शन करेंगे, उस क्लाइंट से मैक्सिमम चीजें मैच होंगी, वो बर्थ टाइम सही होगा। तो अभी जो हमने जितना पढ़ा है इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, अदरवाइज फिर आज की क्लास को हम समाप्त करेंगे। आप वहां से अनम्यूट कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन है तो बोलिए। किसी का कोई क्वेश्चन नहीं है? बोलिए राजेंद्र जी, क्या?
हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ, मेरा एक क्वेश्चन है, ये जो मैंने अभी आप सब फर्स्ट हाउस बोलते हैं, फर्स्ट हाउस का सब लॉर्ड बोलते हैं, क्लाइंट को पूछो ना तो वो ये भी बोलता है, ये भी हाँ बोलता है, वो भी हाँ बोलता है, ऐसा कंफ्यूज कंफ्यूज भी होता है। तो उस टाइम क्या करना चाहिए?
क्या ये भी हाँ बोलता है?
मतलब अगर फर्स्ट का भी बोलेंगे तो हाँ ये ऐसा ही है, सेकंड का भी बोलेंगे हाँ ऐसा ही है, तो कंफ्यूज हो जाता है। तो फिर कैसा मानना है कि ये बट
मैं आपका क्वेश्चन ही नहीं समझ रहा हूँ कि फर्स्ट का बोलेंगे भी तो हाँ है, सेकंड का भी बोलेंगे हाँ है, मतलब किस सेंस में क्या आप कहना चाह रहे हैं?
कुछ भी नेचर के बारे में पूछो या खाने के बारे में पूछो। अगर मैंने अगर बोला खाना तुमको तीखा पसंद है, हाँ खाना तीखा भी पसंद, मीठा भी पसंद, हाँ मीठा भी पसंद है, ऐसा मतलब।
नहीं, वो चीजें अब आपको डिफ्रेंशिएट करना आना होगा ना कि तीखा और मीठा दोनों रखा हुआ है, दोनों में तुम कौन लोगे, तो इस प्रकार से उसकी पसंद पता चलेगी।
हाँ। हम्म। हाँ
और एक ही भाव नहीं है ना, इसलिए तो हमने 1 से 12 भाव का आपको बोला कि जब पूरे 12 भाव तक आप जाएंगे, सेकंड हाउस से सिर्फ खाना ही क्यों लेंगे, सेकंड हाउस के द्वारा आप धन की स्थिति को भी चेक करेंगे, परिवार की स्थिति को भी चेक करेंगे, उसकी वाणी की स्थिति को भी चेक करेंगे और टेस्ट का भी चेक करेंगे।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ।
समझ रहे हैं?
हम्म।
तो जिससे मैक्सिमम चीजें मैच करेंगे फिर उस हिसाब से। इसलिए तो एक भाव पे हमें नहीं टिकना है, 1 से लेके पूरे 12 भाव तक का जब आप करेंगे तो आपको चीजें अधिकतम मैच करती हुई मिलेंगी।
नहीं नहीं, इसमें क्लाइंट बहुत कंफ्यूज कराता है, ऐसा मेरा सवाल है।
अब वो तो चीजें रहेगा, अब क्लाइंट के कारण अब रूल थोड़ी बदल देंगे, तो इसलिए 1 से 12 भाव का प्रेडिक्शन कीजिए और उसके बाद समझिए। बोलिए राशि जी, क्या क्वेश्चन है आपका, क्या लिखा था आपने?
अनम्यूट कीजिए। क्वेश्चन आप ही ने लिखा था ना राशि जी मैसेज में, अनम्यूट करके बताइए।
सर, अगर लग्न का सबलॉर्ड राहु हो और उसका एनएल।
हाँ ठीक है, मैंने देख लिया, आपका आवाज आ रही है उधर। यदि आपने लिखा लगन का सब लॉर्ड राहु हो, तो राहु हो तो पहले राहु जैसा आप प्रेडिक्शन मैच कीजिए ना। आप शायद क्लास लेट से ज्वाइन किए, वीडियो देख लीजिएगा। फिर राहु किस हाउस में बैठा है उसके रिजल्ट को मैच कीजिए। अभी हमने सिर्फ सब लॉर्ड को पकड़ा है, इसके बाद हम सब लॉर्ड के राशि में देखेंगे वो किस राशि में है, उसका नेचर आएगा। तो उस आधार पे जब देखेंगे तो आपको एक फाइनल कंक्लूजन मिलेगा। क्योंकि BTR जो है ना, बर्थ टाइम रेक्टिफिकेशन, ये कृष्णमूर्ति पद्धति ज्योतिष का सबसे लास्ट का स्टेज है। यानी ये तब होता है जब ज्योतिष को सब कुछ आता होगा। सब कुछ आने के बाद ही तो आप 1 से 12 भाव का प्रेडिक्शन करेंगे, तो ही तो आप रिलेट कर पाएंगे, बाकी ऐसे आधे अधूरे से रिलेट नहीं होगा। तो थोड़ा सा वेट कीजिए, धीरे धीरे क्लास तो हो रही है, जैसे जैसे आगे आएगा। अभी पीछे एक क्लास हुआ है, फिर ये हुआ, अभी BTR पे 3-4 क्लास होगा तो और पता चल जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट।